नहीं पड़ रही संदीप भाई लड़के जो पहले थे मेरे पास काम करने उनको डेंगू हो गया था एडमिट कराए हॉस्पिटल में पशुधन सारा खराब हो गया हमारा।
जी। जी जी। हाँ हाँ बिल्कुल।
दस बारह दिन काम करने वाला कोई था नहीं।
ठीक है।
तो अब ये लड़का कल ही आया है दूसरा है।
तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं संदीप और एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Viraj dairy and farming में। आशा करता हूं आप सब लोग ठीक ठाक होंगे, सुरक्षित होंगे। आज की जो वीडियो है आप सब पशुपालक भाइयों के सामने औद्योगिक नगरी Gurugram District से, और जैसा कि हम सब जानते हैं कि न सिर्फ इंडस्ट्रियल एरिया बल्कि अच्छी और उन्नत किस्म का जो पशुधन है वो Gurugram जिले ने भी हमारे Haryana प्रदेश को कहीं ना कहीं दिए हैं। उसी की तर्ज पे आज मैं आया हूँ District Gurugram में और आप सब पशुपालक भाइयों के सामने दो जो मुर्रा की जो हीफर्स हैं वो एक बाखड़ी भैंस और साथ में जो एक बुल है, बिल्कुल आ, खीरा बुल बीच में आप यहाँ पे देख सकते हैं, नादान उम्र का, वो आप सब पशुपालक भाइयों के सामने लेकर के आया हूँ। और देखिए Ashok Vihar Phase III एक जगह है यहाँ पे। नरेंद्र सर आप यहाँ पे देख सकते हैं, युवा पशुपालक हैं, एक डेयरी फार्म इन्होंने किया हुआ है। और जो भी आज पशुधन दिखाएंगे वीडियो के माध्यम से, घर का पाला हुआ जो इनकी मदर्स हैं रिकॉर्डेड रही हैं एचएलडीबी में, और उन्हीं की जो कटड़ियाँ हैं वो यहाँ पे आप सब पशुपालक भाइयों को दिखाएंगे। थोड़ी सी जगह का अभाव है, उसी के चक्कर में इनको बेचना पड़ रहा है, अदरवाइज बिल्कुल भी बेच करके खुश नहीं है। तो मैं मिलवाना चाहूंगा, Narender Kataria Sir हैं यहाँ पे, आप देख सकते हैं। नमस्कार नरेंद्र सर, कैसे हो आप?
नमस्ते सर। बस बढ़िया भाई साहब संदीप आप बताओ।
तो क्या कुछ हाँ, तीन चार पशुधन दिखाएंगे आज?
हाँ दो कटड़ी है सर एक बुल है और एक बाकरी भैंस।
अच्छा ठीक है, एक बाकड़ी भैंस है। तो जो हीफर्स हैं ये दोनों घर की बता रहे थे आप?
हाँ घर की है सर इसकी माँ एच एल डी बी के सीमन की ये कटड़ी है बीस इक्कीस लीटर दूध हमारे पास अभी भी अवेलेबल है।
अच्छा अच्छा, आपके पास डेयरी फार्म पे अभी भी है, ठीक है।
बिल्कुल बिल्कुल है।
तो यहीं से शुरुआत करते हैं, क्या कुछ डिटेल्स हैं एक बार शुरू से बताइए, क्या कुछ उम्र है इसकी?
ये सर हो गई तकरीबन बाईस महीने की।
बाईस महीने की एज।
और पानी डाल रही है कटड़ी आजकल में हीट में आ गई है गाभिन होगी।
अच्छा, हिट में है, ठीक है। ये आप देख सकते हैं बाईस महीने की एज है, जो माँ का मिल्क रिकॉर्ड है इक्कीस केजी के करीबन बता रहे हैं। तो एचएलडीबी वगैरह में लगाई है, मतलब रिकॉर्ड कराया कहीं?
ये हमारे यहाँ गुड़गांव में रिकॉर्ड होती है सर उसी में रिकॉर्ड है।
उसी में रिकॉर्डेड है।
दो साल पहले।
तो ये आप देख सकते हैं दो साल पहले रिकॉर्ड कराया है। बाकी जो हीफर है आप यहाँ पे देख सकते हैं काफी अच्छा एचएलडीबी सीमन की कटड़ी है।
और ये हमारे Gurugram के एच एल डी बी सीमन की कटड़ी है।
वीडियो के माध्यम से मैं दिखाना चाहूंगा, दो तीन सफेद बाल यहाँ पे माथे में जरूर देखने को मिले हैं। बाकी हाइट लेंथ पीठ पुट्ठा काफी अच्छा खासा, और हिट में बता रहे हैं एक दो दिन में प्रेग्नेंट होने वाली है। थोड़ा सा इधर घुमा दें एक बार इसको।
ये आप देखिए, काफ़ी ज़बरदस्त, काफ़ी अच्छी खासी आ, जो हेल्थ है, हाइट लेंथ है, बिल्कुल बिल्कुल।
क्या आदमी नहीं आता ना यहाँ कोई तो इसलिए ओपरापन करती है।
तो बिल्कुल आ, मैं इसके लिए थोड़ा सा नया हूँ, इसी वजह से ऐसा कर रही है। तो नरेंद्र सर क्या कुछ रेट रखेंगे एक बार बताएं?
कटड़ी के सर पैंतालीस हज़ार रुपये।
पैंतालीस हज़ार रुपये। ये आप देख सकते हैं पैंतालीस हज़ार रुपये इसकी कॉस्ट रखी है। चेहरा मोरा मैं एक बार फिर से कवर करके दिखाना चाहूँगा पशुपालक भाइयों को। काफ़ी शानदार जो सींगों की क्वालिटी है ये आप देख सकते हैं, छोटे से छोटा सींग है। और एज कितनी?
बाईस मंथ।
22 महीने की एज है। तो 22 महीने की उम्र में जो है हिट में आ गई है। एक बार इसको थोड़ा सा खोल करके ज़रूर चला के दिखाएं। जो व्यक्तित्व है एक बार थोड़ा सा पशुपालक भाइयों को ज़रूर देखने को मिले, ताकि जो दूर दराज के क्षेत्र से जो बायर्स आते हैं उनको किसी तरह की समस्या का सामना ना करना पड़े। ये आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी खासी थोड़ी सी उछल कूद कर रही है, क्योंकि हिट में है। ऑब्वियसली जब पशुधन हिट में आता है तो उछल कूद करता है और जल्द ही इसको प्रेग्नेंट कराने वाले हैं। तो इसकी जो फादर साइड है वो क्या कुछ थी?
Sir H L D B Gurgaon के सीमन बैंक का।
H L D B semen use किया था आपने। अच्छा, तो ये आप देख सकते हैं H L D B semen पैंतालीस हजार रुपये उसकी कॉस्ट रखी है। और एक बुल है यहाँ पे, अच्छा खासा बुल आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्या कुछ डिटेल्स है नरेंद्र सर?
सर ये भी हमारे घर की बीस इक्कीस किलो दूध की भैंस का बुल है।
अच्छा, उसी का तैयार किया आपने, ठीक है।
खीरा कटड़ा है, इक्कीस बाईस तेईस महीने इसकी एज हो गई, दो साल का हुआ नहीं है।
बाईस तेईस में, ठीक है।
और ब्रीडिंग कर रहा है भैंसों की सात आठ दिन से भी तैयार।
अच्छा, सर्विस दे रहे हैं अभी।
बिल्कुल वीडियो मेरे फ़ोन में है।
ये आप देख सकते हैं, बता रहे हैं अभी जंप कर रहा है, सर्विस दे रहा है। और तेईस महीने के करीबन एज है, घर का पाला हुआ खीरा जो कट्टा है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। काफ़ी अच्छा खासा हाइट लेंथ, पीठ पुट्ठा ये मैं दिखाना चाहूँगा, काफ़ी ज़बरदस्त है। और चेहरा मोरा जो सींगों की क्वालिटी, स्वभाव है वो आप देखिए काफ़ी शानदार। तो आ, ये H L D B semen का है, ये भी H L D B semen का है।
सब एच एल डी बी से
टेस्टिकल्स में एक बार ज़रूर दिखाना चाहूँगा, क्योंकि इसी के बिहाफ पे हम जो आगे की जो प्रोजनी है वो कहीं ना कहीं हम डिसाइड करते हैं। जो नेक्स्ट नस्ल आती है वो टेस्टिकल्स के बिहाफ पे कहीं ना कहीं उसका सिलेक्शन होता है। ठीक है, बांध दीजिए। तो नरेंद्र सर क्या कुछ डिटेल्स, आ, वो रेट क्या रखेंगे इसका?
बुल के fifty five thousand sir.
पचपन हज़ार रुपये। ठीक है, ये आप देख सकते हैं पचपन हज़ार रुपये कॉस्ट रखिए। एक बार वो छोटी सी वीडियो ज़रूर दिखाएं जिसमें, क्योंकि एक चीज़ है वो प्रमाणित हो जाएगी कहीं ना कहीं कि वास्तव में कहने मात्र से नहीं होता। तेईस महीने की एज में जो बुल है अच्छी खासी सर्विस दे रहा है, जंप करना शुरू कर दिया है और घर का पाला हुआ जो कटड़ा है वो बता रहे हैं। तो माँ ने क्या कुछ दूध दिया था?
सर बीस इक्कीस लीटर दूध की भैंसी रखते हैं सारी।
ये आ, वीडियो के माध्यम से मैं थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा, ये आप देख सकते हैं। कोई बात नहीं, ठीक है।
ये देखिए तेईस महीने की एज है और सर्विस मैं एक बार दिखाना चाहूँगा, जो जंप है ये आप देख सकते हैं, काफ़ी शानदार। ठीक है, पचपन हज़ार रुपये इसकी कॉस्ट रखी है। जो भी इच्छुक बायर हैं लेना चाहें इनसे संपर्क कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल्स हमारी स्क्रीन पे चल रही हैं। नेक्स्ट पशुधन पे आते हैं, क्या कुछ डिटेल्स हैं सर?
सर इसकी माँ हम लाए थे रावणदी गांव से, चरखी दादरी से।
चरखी दादरी, ठीक है।
एच एल डी बी में चल, वहाँ दूध भी रिकॉर्ड है मिल्क उसका, बाईस साढ़े बाईस लीटर दूध देती है।
अच्छा ठीक है, ठीक है।
उसी की बेटी है ये, अट्ठारह महीने एज है सर इसकी।
District चरखी दादरी अच्छी और उन्नत किस्म के जो दुधारू पशुधन हैं कहीं ना कहीं हमारे Haryana प्रदेश को दिए हैं।
और लीला राम तो और लीला राम जी की डेयरी है, कोई पता करके सकता है।
और वहाँ चरखी दादरी के कौन सा गांव था वो?
हाँ जी, रावणदी गांव में।
रावलदी गांव।
हाँ जी,
लीलाराम सर बता रहे हैं उनकी डेयरी थी, वहां से जो भैंस है वो लेकर के है।
वो अच्छे सिलेक्टेड पशु ही रखते हैं।
अच्छा, तो माँ ने क्या कुछ दूध दिया है?
बाईस साढ़े बाईस हमारे पास आज भी अवेलेबल है।
बाईस साढ़े बाईस। अच्छा है आपके पास। तो इसकी क्या कुछ उम्र है अभी?
ये होगी जी उन्नीस बीस महीने की।
उन्नीस से बीस महीने की।
हीट में ये भी है, पानी डाल रही है पर अभी छोटी है, कराई नहीं हमने।
अच्छा, छोटी है। ये मैं थोड़ा सा नज़दीक से ज़रूर दिखाना चाहूँगा, सींग ज़रूर थोड़े से खुले बनेंगे यहाँ पे, अदरवाइज चेहरा मोर आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा। और हाइट लेंथ पीठ पुट्ठा मैं एक बार जरूर दिखाना चाहूँ पशुपालक भाइयों को, ये आप देख सकते हैं जेट ब्लैक टेल के साथ जो हीफर है वो आप सब पशुपालक भाइयों के सामने। और जो थन वगैरह हैं ये आप देख सकते हैं काफ़ी शानदार, काफ़ी अच्छे खासे जो थन यहाँ पे और इस पशुधन के नीचे देखने को मिले। तो तीसरी हीफर है, चाल चलन व्यक्तित्व आप यहाँ पे देख सकते हैं काफ़ी अच्छा खासा। क्या कुछ रेट रखेंगे नरेंद्र सर इसका?
सर इस कटड़ी का रेट अड़तीस हज़ार रुपये।
अड़तीस हजार रुपये। ये आप देख सकते हैं अड़तीस हजार रुपये इसकी कॉस्ट रखी है। जो भी इच्छुक बायर हैं लेना चाहें वो इनसे संपर्क कर सकते हैं। साथ में एक बाकड़ी बफलो, काफी सारे पशुपालक भाइयों की कमेंट्स के थ्रू डिमांड रहती है कि कहीं ना कहीं जो बाखड़ी भैंसें हैं वो भी दिखाई जाएं, और उसी की तर्ज पे एक और बाखड़ी भैंस आपको देखने को मिली District Gurugram में। तो डिटेल्स मैं जानना चाहूंगा, क्या कुछ डिटेल्स हैं सर?
सर ये मुंह बुरा के खराब हो गई थी भैंस, चौदह लीटर दूध था इसमें ताज़ा ब्याई में, अभी इसमें आठ लीटर के समथिंग दूध है।
अच्छा, मुंहखुर, अच्छा ठीक है, आठ लीटर, ठीक है।
पानी ये भी डाल रही है, प्रेग्नेंट ये भी होएगी दो चार दिन में।
प्रेग्नेंट ये भी होगी। कितने दिन का ब्याह हो गया?
ये सर चौथे महीने के एंड में लाए थे हम, अब आप लगा लो करीबन पाँच महीने की हो गई, पाँच साढ़े पाँच महीने की।
अच्छा, पाँच आ, हाँ बिल्कुल, साढ़े पाँच से पाँच साढ़े पाँच महीने की जो है ब्याया हुआ पशुधन है।
लीजिए सात लीटर दूध मानो जी इसमें,
सात लीटर दूध बता रहे हैं। बच्चा है अभी इसके नीचे?
बच्चा नहीं है सर, बैठते पावसती है।
बच्चा नहीं। अच्छा, ये आप देख सकते हैं।
और ये पक्का मान ले दूध तो ज़्यादा था जी।
और थोड़ा सा पशुधन हो जाता है कभी कभी जो पक्का होता है उसमें अनकंफर्टेबल फील करता है, और वो चीज़ यहाँ पे देखने को मिली। थोड़ा सा जकड़न वगैरह वो आप देख सकते हैं क्योंकि पक्के की वजह से ऐसा होता है। तो क्या कुछ रेट रखेंगे नरेंद्र सर इसका?
सर पैंतालीस हज़ार रुपये।
पैंतालीस हज़ार रुपये। ये आप देख सकते हैं पैंतालीस हज़ार रुपये इसकी कॉस्ट रखी है। जो भी इच्छुक बायर हैं इसको लेना चाहें।
खुर भी खुर भी है ना भैंस की, इससे भी भैंस परेशान है।
हाँ बिल्कुल, क्योंकि गाँव में जो पशुधन होता है वो तो झोड़ वगैरह में जाता है तो थोड़ा सा वॉकिंग वगैरह उसकी हो जाती है। अब यहाँ पे जो डेयरी है, यहाँ पे पशुधन को बाहर निकालने में आपके यहाँ तो कोई इस तरह की सुविधा होगी नहीं झोड़ वगैरह की।
नहीं है बिल्कुल जी, यहाँ कोई सुविधा नहीं है। बनाने वाले भी नहीं मिलते जी।
जी, तो दूध वगैरह बेचते हो डेयरी में सारा?
हाँ दूध बेचते पचहत्तर रुपये लीटर सर, सामने निकाल के देते।
क्या कुछ भाव बिक जाता है आपका? पिचहत्तर रुपये लीटर। तो ये आप देख सकते हैं युवा पशुपालक हैं, दूध की डेयरी करी हुई है और अच्छा खासा मुनाफा जिसको हम कहते हैं पिचहत्तर रुपये लीटर जो दूध है उसको बेच करके आ, कमा रहे हैं अच्छा खासा। तो चार पशुधन मैंने आपको दिखाए District Gurugram से, चारों सेल के लिए अवेलेबल हैं। जो भी इच्छुक बार इनको लेना चाहें वो इनसे संपर्क कर सकते हैं। एक बार मोबाइल नंबर जरूर जानना चाहूंगा आपसे।
Double nine five three six two six eight seven five.
Double nine five three six two six eight seven five और जी double nine five three seven one three seven three seven.
एक नंबर और लिख लो sir, double nine five three seven one three seven three seven.
ये ऑल्टरनेट नंबर है, दोनों नंबर हमारे साथ साझा किए। एक बार एड्रेस और बता दीजिए अपना।
ये Ashok Vihar Phase 3, Gurugram, Haryana.
हाँ, Ashok Vihar phase three, district Gurugram, Haryana Pradesh. न सिर्फ आ, जो युवा और पढ़ हम्म, जी
मजबूरी में बेचनी पड़ रही संदीप भाई। लड़के जो पहले थे मेरे पास काम करने, उनको डेंगू हो गया था, एडमिट कराए हॉस्पिटल में, पशुधन सारा खराब हो गया हमारा, दस बारह दिन काम करने वाला कोई था नहीं।
जी जी हाँ हाँ बिल्कुल ठीक है।
तो अब ये लड़का कल ही आया है दूसरा है।
तो ये आप देख सकते हैं कई बार जो लेबर है उसका अभाव डेयरी फार्म में देखने को मिलता है उसी की तर्ज पे। और District Gurugram जिसने न सिर्फ जो पढ़े लिखे युवा हैं उनको रोजगार दिया, बल्कि अच्छी और उन्नत किस्म का जो पशुधन है वो भी कहीं ना कहीं हमारे पशुपालक भाइयों को दे रहे हैं। और चार पशुधन मैंने आपको दिखाए, तो उम्मीद करूंगा आपको मेरी वीडियो जरूर पसंद आएगी। मिलते हैं फिर किसी नए पशुपालक के घर या किसी बड़े डेयरी फार्म पर। तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार, धन्यवाद। जय जवान, जय किसान।